Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे प्लाजो पैंट और sleeves के बॉटम यानी कि मोहरी का डिज़ाइन। तो चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं। तो जी सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक स्ट्रैप ली है, हमने फैब्रिक की एक स्ट्रैप ली है जिसकी जो चौड़ाई है हमने वो रखी है डेढ़ इंच और इसको हमने इस तरह से ऐसे जो है फोल्ड करना है, डबल फोल्ड कर देंगे हम और एक तरफ से हम यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा लेंगे, जैसे कि हम कमरबंद इजहारबंद बनाते हैं ना, उस तरह से हमने इसको डबल फोल्ड करना है और इस तरह से हम सिंपली जो है इस पर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। और गाइस सिलाई आपने बहुत ही ज़्यादा छोटी और मतलब फिनिशिंग के साथ और एकदम किनारी पर लगानी है, क्योंकि ये स्टेप जितनी जो है फिनिशिंग के साथ बनेगी उतना खूबसूरत आपका डिज़ाइन बनेगा। अब हमने क्या करना है, इसके ना दूसरे साइड भी पलट कर हम उसी तरह से सेम सिलाई लगा देंगे दोनों तरफ से। ये देखिए इस तरह से, इससे ना इसमें बहुत अच्छी एक फिनिश आ जाएगी और बहुत अच्छे से ये बैठ जाएगी पट्टी हमारी। तो जी हमारी जो स्टेप्स हैं वो बनकर तैयार हैं, देख सकते हैं आप लोग। इसी तरह से हमने जो है और भी स्टेप्स बना लेनी है, ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पर ना मैंने गाइस डोरी भी बनाई है नीचे लूप्स लगाने के लिए, तो आपने डोरी भी जो है पहले बनाकर रख लेनी है। अगर डोरी नहीं बनानी आती तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो अब हमने इनका करना क्या है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। अब हमने एक पेपर लिया है, ये देखिए आपने अपनी मोहरी जितनी भी चौड़ी रखनी है उसके बराबर आप एक फैब्रिक मतलब एक आपने पेपर ले लेना है और उसमें ऐसे बीच में एक स्ट्रेट लाइन खींच देनी है इस तरह से। और अब इस लाइन से मैं जो है डेढ़ इंच दो इंच की दूरी पर इस तरह से ऐसे निशान लगाऊंगी, ये देखिए इस तरह से। जो हमारी सेंटर वाली लाइन हमने लगाई है उससे हमने इस साइड भी दो इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगाने हैं और जो हमारा दूसरा साइड है उस साइड पर भी हम थोड़ा सा आगे बढ़ा बढ़ाकर दो इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगाएंगे। तो जी हमारे निशान लग गए हैं। अब हमने इन निशानों को इस तरह से ऐसे मिला देना है, ये देखिए इस तरह से। और अब इस साइड से भी हम इसी तरह से इन निशानों को ऐसे मिला देंगे। तो जी हमारा जो पैटर्न है वो इतना चौड़ा हमें चाहिए लगभग, ठीक है जी। तो हमने उसका निशान लगा लिया है। अब हमने क्या करना है, ये जो हमारी चौड़ी वाली स्ट्रैप है इसकी जो चौड़ाई है वो हमने मतलब डबल फोल्ड कर कर दो इंच यानी कि चार इंच हमें चाहिए। तो देखिए इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। और अब एक एक पट्टी हमने काट ली है, अब इसी से नाप नाप कर हमने जो है सारी पट्टियाँ ऐसे ही जो है कट कर लेनी है, ठीक है जी। तो जी अब इसी तरह से जो है हमने सारी अपनी जो है स्टेप्स कट कर ली हैं। अब हमने इससे जो है यहाँ पर पेपर पर इसको अटैच करना है। तो देखिए यहाँ से जो हमारा सिलाई का मार्जिन होगा उसके लिए मैं ये एक अंदाजे से ऐसे निशान लगा दे रही हूँ ताकि जो हमारा डिज़ाइन है वो हमारे उसके अंदर ही अंदर बने। तो देखिए अब इसको हमने इस तरह से ऐसे जो है डबल फोल्ड करना है।
और इस तरह से हम इसको ऐसे रखेंगे। और सेंटर वाली जो हमारी निशान है ना, लाइन है ना, उससे हमने रखना है इसको। और अब देखिए एक पट्टी हम नीचे इस तरह से रखेंगे और निशान लगा लेंगे और उतना ही मतलब एक पट्टी का गैप छोड़कर हम दूसरी जो है पट्टी लगा लेंगे। अब अगेन मैं जो है एक पट्टी का निशान इस तरह से ऐसे लगाऊँगी और इसके अकॉर्डिंग ही ऐसे ही हमने जो है सारी पट्टियाँ इस तरफ़ ऐसे लगाते जाना है। और जो गैपिंग है हमने वो एक पट्टी जो हमारी है उसी के बराबर ही रखना है। इस बात का आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, ठीक है जी। अब देखिए इसी तरह से जो है हमने एक साइड पे पूरी पट्टियाँ लगा ली हैं। अब हमने ये डोरी ली है, इसको हम इसके बीच से इस तरह से ऐसे पिरो देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसके बीच से ऐसे पिरो देना है बिल्कुल अच्छे से। और अब यहाँ पर हम जो है डोरी पर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे ताकि ये निकले नहीं, एक तरफ से बिल्कुल अच्छे से सिक्योर हो जाए। तो ये हमारा इस तरह से हो जाएगा। अब हमने क्या करना है, अब जो हमारी पट्टियाँ हैं उसको हमने लेना है और इसके अंदर ऐसे पिरोकर हमने ये देखिए इस तरह से हमने जो है सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए अब जो हमने गैप छोड़ा था उसके अंदर हम दूसरी पट्टी अपनी पिरो लेंगे और इस तरह से जो है उसके अंदर डाल डालकर इस तरह से हमने इसको सिलते जाना है। ये देखिए इस तरह से। तो अब जितनी भी हमारी गैपिंग रह गई है उन सब में हम इसी तरह से जो है पट्टियाँ अपनी सिल लेंगे। तो देखिए मैंने इसको सिलकर कंप्लीट कर लिया है और अब हम इसकी जो भी एक्स्ट्रा हमारा पेपर है उसकी हम कटिंग कर देंगे चारों साइड से। ये देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर दिया है। अब हमने यहाँ पर क्या करा है, एक पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई हमने तीन इंच रखी है। ये देखिए तीन इंच हमने इसकी चौड़ाई रखी है। इसको हम इस तरह से ऐसे इसके ऊपर रखेंगे और सिंपली हमने यहाँ पर जो है एक सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरह से हम इस पर सिलाई लगा लेंगे और अब हमने इसको इस तरह से ऐसे पलट देना है। और अब इसके बिल्कुल जो हमारी सिलाई है उसके ऊपर हमने यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से जो है एक सिलाई लगानी है, छोटी और फिनिशिंग के साथ लगानी है ताकि आपके जो पैटर्न बने उसमें बहुत अच्छी जो है फिनिशिंग आए। तो देखिए हमारी ये सिलाई लग गई है। अब हमने क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है पहले उसको कट कर देंगे। और अब जो हमारा हमारी सिलाई है वहाँ से हमने जो है डेढ़ इंच पर इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। ये देखिए आगे बढ़ा बढ़ा कर जो है हम डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे और इन निशानों को हमने जो है स्केल की हेल्प से मिला देना है। ये देखिए इस तरह से। और गाइज़ मेरी आवाज़ थोड़ी अच्छी सी नहीं आ रही होगी क्योंकि मेरे को कोल्ड हो रखा है, तो इसलिए तो थोड़ा कॉपरेट कीजिएगा। अब हमने इसको ऐसे पलट लिया है और इस तरह से पीछे की साइड हम इसको ऐसे फोल्ड कर देंगे, हेमिंग कर देंगे ताकि हमारी जो है पीछे की साइड भी अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। तो देखिए इसको हमने इस तरह से ऐसे जो है फोल्ड कर देना है। अब हम इसको अगेन सीधा रखेंगे और जो हमने ये डोरियाँ बनाई थी इसको हम कट कर लेंगे। तो जो हमारी डोरी है उसको हम पहले एक लूप इस तरह से ऐसे बनाकर देख लेंगे कि हमें कितनी चाहिए। छोटी बड़ी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और देखिए मैं इसको ऐसे कट कर लूँगी। और अब ये जो है हमारी करीबन हो रही है ढाई इंच की, ये देखिए ढाई इंच आ रहा है। तो अब इसी के बराबर हमने अपनी सारी जो है ये डोरियाँ कट कर लेनी है। और अब जो है हम लूप्स लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने डोरी को डबल फोल्ड करना है और जो हमने निशान लगाया था उस पर हमने इस तरह से ऐसे रखना है और इस पर हम स्टिचिंग करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। आप चाहें तो थोड़ी दूर दूर पर भी लगा सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है, और आप चाहें तो बिल्कुल पास पास पर भी लगा सकते हैं जैसे मैं लगा रही हूँ। और गाइस डोरी बनानी नहीं आती है तो लिंक मैं आई बटन पर भी दे दूँगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, आप लोग चेक कर लीजिएगा। तो देखिए अब इसी तरह से हमने जो है इस तरह से ऐसे नीचे सारे लूप्स लगा लिए हैं डोरी के। और अब जो हमारी थोड़ी सी एक्स्ट्रा डोरी हो रही है ना, उसको जो है मैं कट कर कर यहाँ पर निकाल दूँगी। ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको कट कर कर निकाल देना है ताकि हमारे काम में अच्छे से फिनिशिंग आए। और कट करते वक्त ध्यान रखना है कि हमारे नीचे का फैब्रिक ना कटे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर दिया। अब हम इसको पीछे की साइड जो है इस तरह से ऐसे पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब एक फिनिशिंग की हमने यहाँ पर ऊपर सिलाई लगानी है। सिलाई छोटी और फिनिशिंग के साथ और बिल्कुल किनारे पर लगाएं। जितनी फिनिशिंग के साथ सिलाई होगी उतना ही खूबसूरत आपका डिज़ाइन दिखेगा। और मैंने एक वीडियो बनाने वाली हूँ कि हम अपने सिलाई में फिनिशिंग कैसे जो है ला सकते हैं, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आती है इसके लिए कि आपके काम में फिनिशिंग कैसे आती है। तो गाइस पैच हमारा बनकर तैयार है। अब हमने अपने प्लाजो पैंट लेनी है, उसका बॉटम हम रखेंगे नीचे। और गाइस इसको हम जो हमारा बनकर तैयार हुआ है पैटर्न, इसको हम उल्टा रखेंगे इस तरह से। और अब यहाँ पर हमने इसको अटैच करने के लिए सिंपली सिलाई लगा देनी है। और गाइज़ आपने जो हमारा आपका बॉटम होगा ना, जो आपका प्लाजो होगा, उसका उसको ना आपने मतलब जितने इंच का आपने पैच लगाना है उतने इंच आपने छोटा रखना होगा। इस बात का आपने ध्यान रखना है कटिंग के वक्त। अब हमने इसको इस तरह से ऊपर की साइड ऐसे पलट दिया है। और अब फिनिशिंग के लिए हम यहाँ पर एक और सिलाई लगा देंगे। इस इस सिलाई से क्या होता है, ये बैठ भी जाता है बहुत अच्छे से और बहुत अच्छी जो है फिनिशिंग भी आती है। तो जी हमारी ये वाली सिलाई भी हो गई है, देख सकते हैं आप लोग। अब हमने क्या करना है, अब जो ये हमारा पेपर था इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से, और ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब हमने इसको ऐसे फोल्ड करना है डबल, ये देखिए इस तरह से। और सिंपली जो है हम इसको जो है इसकी जो है लास्ट सिलाई है ये, हम इसको फिनिश कर देंगे फिर। तो देखिए इस सिलाई को हमने इस तरह से ऐसे लगा लेना है सिंपली।
और कागज़ ना आपने बहुत अच्छे से जो है निकाल देने हैं। तो गाइज़ हमारा जो डिज़ाइन है वो बनकर तैयार है और आप लोग देख सकते हैं कितनी खूबसूरती से बनकर तैयार हुआ है और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और एक कलर में भी देख सकते हैं आप लोग कि कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा स्टाइलिश है। तो जी उम्मीद करती हूँ कि आज का जो डिज़ाइन है, वीडियो है, आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Neha fashion holic dot zero nine. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और गाइज़ अगर बनाइएगा डिज़ाइन तो मुझे टैग करना मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।